हेलो दोस्तों, आज की इस video के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूं rasan card के अंदर आप नाम को कैसे ऐड करा सकते हो। अगर आप ये चाहते हो कि आपके rasan card के अंदर आपके फैमिली मेंबर में हो, चाहे आपका बेटा हो, बेटी हो या वाइफ हो या कोई भी है, आप उसमें ऐड कराना चाहते हो तो वो किस तरीके से ऐड होता है, उसका सही प्रोसेस क्या होता है। आपने अब से पहले भी रिक्वेस्ट डलवा ली, आपने अब से पहले भी फॉर्म ऑनलाइन भरवा दिया, लेकिन अभी तक उन मेंबरों का नाम आपके rasan card के अंदर ऐड नहीं हुआ है जिनका आप ऐड कराना चाहते हो। तो मैं आपको बताऊंगा कि आपने क्या मिस्टेक की है, क्या गलती की है जिस वजह से नाम ऐड नहीं हो रहा है। और अगर आप नाम को ऐड कराना चाहते हो तो आप बिल्कुल सही video पर आए हो। इस video में आपको जो है मैं ऐसी बात बताऊंगा, एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिसको आपको फॉलो करना होगा। उसके बाद में आप जिसका भी नाम ऐड कराना चाहते हो rasan card के अंदर, वो तुरंत से ऐड हो जाएगा। अगर आप ये चाहते हो कि आपके rasan card के अंदर वो नाम ऐड हो जाए जो आप चाहते हो, तो आप बिल्कुल सही video देख रहे हो। इस video को बिना स्किप किए एंड तक देखना होगा। video स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं Shahid SS YouTube channel. Channel पर नहीं हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी video की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप अपने rasan card के अंदर नाम को जुड़वाना चाहते हो, पहले भी रिक्वेस्ट कर ली लेकिन अभी तक वो जुड़ा नहीं है, वो ऐड नहीं हुआ है, तो मैं आपको बता दूं जिस वक्त पर आपने ऑनलाइन रिक्वेस्ट डलवाई होगी, ऑनलाइन फॉर्म को भरवाया होगा, उस वक्त पर साइट बंद होगी, जिस वजह से वो जो आपने डलवाई अपनी रिक्वेस्ट वो पेंडिंग में ही रही। मैं आपको बता दूं कि ये काम आपको कब करवाना चाहिए। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये जो ऑनलाइन का प्रोसेस होता है, अगर आप ये सोच रहे हो कि अपने ही मोबाइल से जोड़ लें, अपने ही घर बैठे जोड़ लें, लैपटॉप से, कंप्यूटर से, या क्या हम इसको खुद कर सकते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि ये काम आप तो खुद नहीं कर सकते। इस काम को आप खुद नहीं कर सकते क्योंकि इसके लिए आईडी चाहिए होती है और आईडी जो होती है वो होती है लोकवाणी केंद्र, जनसेवा केंद्र, सीएससी सेंटर वालों के पास में। अब वहां पर क्या होता है, वहां पर ये सारे तमाम काम होते हैं आईडी द्वारा होते हैं, तो वहां से ये काम हो जाते हैं। तो आप खुद तो ये नहीं कर सकते, बात तो क्लियर हो गई। आपको जाना होगा लोकवाणी केंद्र, जनसेवा केंद्र, सीएससी सेंटर। आपके नजदीक में शॉप होती है जहां ऑनलाइन काम होते हैं, जैसे कि पैन कार्ड का, आधार कार्ड का, rasan card का, और भी तमाम बहुत सारे काम होते हैं ऑनलाइन के। तो वही वहीं उन्हीं ऑफिसों पे, उन्हीं शॉप पर आपको जाना होगा और अपनी प्रॉब्लम बतानी है आपको उनसे जाकर के। सबसे पहले प्रॉब्लम बतानी है। आप सुन लीजिए कि किस तरीके से ऐड होगा आपके rasan card के अंदर नाम। प्रॉब्लम किस तरीके से बताना है, उनसे जाकर के आपको बोलना है कि हमें अपने rasan card में फैमिली मेंबरों को ऐड कराना है। आप जितने भी मेंबर आप ऐड कराना चाहते हो, 1 2 3 जितने भी कराना चाहते हो, उनके आधार वगैरह भी ले जाने होंगे आपको। तो वहां पर क्या होगा कि वो आपके फॉर्म को ऑनलाइन करेंगे, लेकिन ऑनलाइन करने से पहले आपको उनसे ये कहना होगा कि मैं ये काम पहले भी कई मर्तबा करा चुका हूँ, पर मेरी जो है ये प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो रही है, मेरे नाम नहीं चढ़ रहे हैं, ये चीज आप उनको बोलेंगे।
और फिर आप उनसे ये पूछेंगे कि rasan card की साइट चल रही है अभी या नहीं, इस पर काम हो रहा है या नहीं, अधिकारी बैठ रहे हैं या नहीं। तो उनको पता होता है कि हाँ अब rasan card में वर्क हो रहा है, अब rasan card अप्रूवल हो रहे हैं, अब नाम जुड़ रहे हैं या डिलीट हो रहे हैं। तो ये चीज उन लोगों को पता होती है, आप लोगों को नहीं पता पर उनको पता होती है। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी कभी आप ऑनलाइन फॉर्म करवाएं, चाहे नाम को डिलीट कराने का प्रोसेस हो या फिर नाम को जुड़वाने का प्रोसेस हो, नया rasan card बनवाने का प्रोसेस हो, आपको ये काम तब करना चाहिए जब राशन में काम चल रहा हो, वर्क चल रहा हो, राशन की साइट चल रही हो, अधिकारी काम कर रहे हो उस पर। ये ये चीज आपको तो पता नहीं होगी, ये उन लोगों को पता होता है जो लोकवाणी केंद्र, जनसेवा केंद्र, सीएससी सेंटर वाले होते हैं, ये उनको पता होती है। तो उनसे पूछ करके जब वो आपसे ये कहे कि जी हाँ वर्क चल रहा है, अप्रूवल हो रहे हैं, सब काम हो रहे हैं, तो तब आप उनसे कहेंगे कि अब हमारी ये रिक्वेस्ट डाल दो कि हम इसमें नाम को ऐड कराना चाहते हैं। तो फिर वो आपसे जो जो डॉक्यूमेंट्स मांगेंगे आपको उनको दे देने हैं। उसके बाद में जो है फिर वो जब वहां पर अप्लाई कर देंगे, उसके बाद में आपको स्लिप भी दे देंगे कि कुछ टाइम के बाद में फिर वो आपके नाम चढ़ जाएंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि वर्क चलता हुआ होता है, फिर आपके नाम ऐड उसमें हो जाते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि वो जो आपको स्लिप देते हैं उस स्लिप को तहसील के अंदर ले जाना पड़ता है और वहां कमरा नंबर वो देखना पड़ता है जहां राशन का काम होता है। अब आप उनसे भी जाकर के कह सकते हो कि कई मर्तबा मैं ये काम करा चुका हूं, तो आप जो है यहाँ पर इस चीज को मेरे करने की कृपा करें। इस तरह से उनसे बात करेंगे आप तो आपका काम हो जाएगा। उनसे ये कहेंगे मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ, पहले भी मैंने कई बार फॉर्म भर लिए, तो वो आपकी बात को सुनने के बाद में आपका वो काम कर देंगे और आपकी जो रिक्वेस्ट है उसको अप्रूवल दे देंगे और आपके नाम जो है उसमें जो ऐड कराना चाहते हो वो ऐड हो जाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आपका काम हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी rasan card से रिलेटेड अगर आप और कुछ भी पूछना चाहते हो, आपके मन में कोई और सवाल है या फिर आप rasan card को लेकर के कंफ्यूज हो किसी भी बात को लेकर के, तो इसी video के डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक है, फॉलो करके मैसेज करो, कुछ भी पूछ सकते हो rasan card से रिलेटेड कोई भी सवाल, मैं आपसे बात करूंगा और आपकी प्रॉब्लम का समाधान मैं आपको वहां पर बता दूंगा। I hope कि आपको ये video अच्छी लगी, कि आपको पसंद आया तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।